Hello my lovely bakers, welcome to the Charu's cake bake. तो आज हम एक छोटू सा केक लेके आए और उस छोटू से केक से हमको एक बनाने का है tall cake. Yes, you are getting it very right, tall cake बनाने का है। तो सबसे पहले हमने उसके चार लेयर कट किए क्योंकि हाइट बढ़ानी है और एकदम छोटे से टिन में हमने इसको बनाया है ताकि 250 ग्राम में भी हम एक टॉल केक बना सके। तो ये 250 ग्राम का टॉल केक बना रहे हैं और ये फोर लेयर्स देखो मैंने इसके कट कर दिए। इतना छोटू सा है ना कि डेलिकेट इतना हो गया है कि मतलब हाथ में ही नहीं आ रहा है, एकदम छोटा सा आगे पीछे हुए ही जा रहा है। बट ठीक है, विल मैनेज इट. और हम ये करके रहेंगे और इसको एक अच्छा सा टॉल केक बना के ही रहेंगे कस्टमर की डिमांड के हिसाब से। तो ये जो डिज़ाइन है पर्टिकुलरली का क्लाइंट ने ही भेजा था, तो वही हमने फाइनली बनाया है। तो ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। बेल आइकन प्रेस कर दे, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें और ढेर सारा प्यार दे चारूस केक बेक को। Keep showering your love, keep commenting, keep liking, do all that please. तो सबसे पहले हमने इसको फोर लेयर्स में कट किया, फिर इसका असेंबलिंग करेंगे। तो एक के ऊपर एक लेयर को रखेंगे और बीच में पहले शुगर सिरप से सोकिंग, क्रीम एंड क्रश। तो यही प्रोसेस हम चारों लेयर को ज्वाइन करने में रखेंगे। तो एक के ऊपर एक रख रहे हैं, तो अभी हम दूसरे को रखेंगे। देखो मैंने उसको टिल्ट करके रखा, नाइफ़ को भी क्लीन किया, अब ये इसको सोक किया, फिर क्रीम को रखा। छोटू सा केक, एकदम छोटू सा, very delicate to deal with, but बड़ा मज़ा आया बनाने में क्योंकि चैलेंजेस लगते हैं ना नए डिज़ाइन बनाने में, और कुछ कुछ ऐसे कि 250 ग्राम में टॉल केक बनाना ये वो, तो चैलेंजेस तो हमको अच्छे ही लगते हैं। तो उस हिसाब से हमने इसको बनाना शुरू किया था। तो क्रीम को देखो पैलेट नाइफ़ की हेल्प से अच्छे से स्मज कर रहे हैं और साइड में 90 डिग्री एंगल से साथ साथ ही लगाते जा रही हूँ। ऐसे करने से ना क्या पूरा ग्रिप मिल जाता है लेयर को, तो लेयर इधर उधर नहीं होता। और फिर हमने इसके ऊपर क्रश डाला। ये एक रसमलाई फ्लेवर केक था, सॉरी मैं बोलना भूल गई हूँ, तो रसमलाई क्रश डाला। तो फिर उसके बाद हमने इसके ऊपर थर्ड लेयर को रखा। थर्ड लेयर को रखने के बाद क्रीम लगाया एज यूजुअल सोकिंग, फिर क्रीम और फिर फोर्थ लेयर और फाइनल लेयर। इस प्रोसेस को करने को हम क्रम कोटिंग बोलते हैं। तो ये प्रोसेस जो होता है इसको क्रम कोटिंग कहा जाता है। तो क्रम कोटिंग करने के बाद हम इसको फ्रिज में सेट होने के लिए 10 मिनट छोड़ देते हैं। तो वो प्रोसेस मैं दिखाती नहीं हूँ, पर सेट होने के लिए छोड़ा करें, उससे आपका केक जब आप ऊपर की फाइनल आइसिंग करोगे तो बहुत ही अच्छी आएगी। तो देखो साइड में मैं पहले लगाते जा रही हूँ, उससे ना आप ध्यान से देखो, जब अभी से ही क्लीन लेयर पे लेयर और एकदम स्ट्रेट केक आ रहा है, तो उसका रीज़न यही है साइड में क्रीम लगाने का कि जैसे आप नीचे से ऊपर आते आते लगाते आओगे ना तो आपके साइड्स के लेयर हिलेंगे नहीं, और देखो एक के ऊपर एक बराबर से ही आएंगे। तो जब चीज़ें शुरू से ही अच्छी अच्छी बनती रहेगी ना तो एंड रिजल्ट तो एकदम गजब का ही आना है। तो अभी मैंने फाइनल लेयर को रख दिया है और क्रीम से अच्छे से स्मच करके मैं इसको क्रम कोटिंग का प्रोसेस कंप्लीट कर दूंगी। पूरा बोर्ड हिल रहा है, सब कुछ हिले ही जा रहा है, क्योंकि बिल्कुल लाइट वेट केक हो गया ना 250 ग्राम का, तो <laughs> ऐसे हिलाए ऐसे हिलाए हिले जा रहा है। तो ये जो डिज़ाइन हमने हमको क्लाइंट ने भेजा था उस पर पर्पल कलर का डिज़ाइनिंग था, तो पहले मैंने पर्पल क्रीम में पर्पल कलर को मिलाया, पर्पल क्रीम में नहीं वाइट क्रीम में पर्पल कलर को मिलाया, सॉरी। और इस तरीके से क्रीम को मैंने पाइपिंग बैग में भर के अच्छे से मैं उसके ऊपर लगा रही हूँ। तो पूरे को अच्छे से कवर करेंगे। देखो इस तरीके से कवर करने से क्या है ना, आपकी फिनिशिंग बहुत ही जल्दी और बहुत ही कम टाइम में आ जाएगी। तो इस तरीके से आप पूरे को अच्छे से कवर करें साइड में और टॉप में। तो जो ब्रेड का पार्ट कई लोगों के दिखता है ना, वो आपको बिल्कुल तकलीफ़ नहीं आएगी। You just gonna love this step and you gonna thank me for this कि मतलब इतना इजी स्टेप बताया और फिनिशिंग ना इसके बाद एकदम ही अलग ही लेवल की आने वाली है। तो ज़रूर ज़रूर यही स्टेप करें, पाइपिंग बैग में भर के ही क्रीम को लगाएं, तो इससे आपके फाइनल फिनिशिंग बहुत ही ईजी में आ जाएगी। तो फिर मैंने इसके ऊपर भी ऐसे क्रीम लगा दिया है पर्पल, और फिर इसको हम स्क्रैपर की हेल्प से अच्छे से स्मज करेंगे। अब एक पॉइंट मैं यहाँ पे मिस कर देती हूँ, तो वो आप कर सकते हैं, और वो स्टेप है कि प्लेन स्क्रैपर से करने का, क्योंकि गाइस बहुत ऑर्डर रहते तो एक एक स्टेप करने बैठे जो उनको, ये तो मैं पाइपिंग बैग से क्रीम वगैरह भी सिर्फ आपको लगाने के लिए, दिखाने के लिए कि अच्छे से कैसे कर, वरना पैलेट नाइफ से हम लोग आजकल करते हैं तो हमारा तो अच्छा ही आ जाता है क्योंकि हम लोग काफ़ी टाइम से कर रहे हैं। तो बट एक बार आप इसमें भी प्लेन स्क्रैपर घुमा दें, मैंने डायरेक्ट ही जिगजैग स्क्रैपर लिया है, तो प्लेन स्क्रैपर से क्या आपके पहले प्लेन हो जाएगी, फिर जिगजैग स्क्रैपर घुमाओगे ना तो ईजीली फाइनल फिनिशिंग आ जाएगी। हमारा क्या है, थोड़ा एक्सपीरियंस हो गया है तो अभी चीज़ें हमारे लिए लिटिल डीलिंग के लिए आसान है, तो ठीक है, वो इसलिए आप वो स्टेप ज़रूर करें जब आप करें तो।
और स्क्रैपर से अच्छे से राउंड एंड राउंड करें। देखो कितनी अच्छी फिनिशिंग आ रही है, आप देख सकते हो। और फिर टॉप में भी करें और एक्स्ट्रा क्रीम जो साइड से निकल रही है उनको पूरा अच्छे से अपन रिमूव कर देंगे। टॉप में भी पहले अच्छे से प्लेन स्क्रैप मतलब प्लेन करेंगे, फिर उसके बाद देखो प्लेन किया और फिर गोल घुमाते हुए मैंने इसको जिगजैग पैटर्न दिया। अब जो साइड से एक्स्ट्रा क्रीम निकली है उसको रिमूव करेंगे और फिर इसी प्रोसेस को आपको तब तक करना है जब तक आपको फाइनल फिनिशिंग नहीं मिले। देखो अभी कितना क्लीन हो गया है सब कुछ, टॉप से साइड से सब। और फिर कपड़ा लेके आप कोई भी कॉटन का या किचन टॉवल जो यूज़ कर रहे होते हैं साइड में, उससे बोर्ड को भी अच्छे से क्लीन कर दे। तो मैंने nozzle लिया है छोटू वाला एन वन, और देखो इस तरीके से प्रेशर देते हुए पीछे आगे करते हुए नीचे का बॉर्डर हम बनाएंगे। तो बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है, पीछे थोड़ा प्रेस करें और आगे टेल के जैसे खींचे। इसी तरीके से करते हुए पूरी बॉर्डर को आप कंप्लीट करेंगे। तो पर्पल पे पर्पल ही था और पूरा ही केक का लुक भी सेम ही था, मतलब कलर कॉम्बिनेशन में सेम से मेरा मतलब वो है। तो इस तरीके से पूरे में हम अच्छे से बॉर्डर बनाएंगे। तो धीरे धीरे देखो जब बारीकियां ऐड हो रही है तो केक का लुक कितना आ रहा है। और सेम ही डिज़ाइन हम टॉप में भी बनाएंगे। देखो पीछे से पुल और आगे से खींचो, ये करते हुए हम इसको पूरे में कंप्लीट करेंगे सेम ही डिज़ाइन को। तो पूरा केक एकदम सिंपल है, एक ही nozzle का भी यूज़ हुआ है और इतना कुछ है भी नहीं इसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, बट कितना एलिगेंट है देखो, है एकदम सिंपल बट एकदम ऐसे बहुत ही सुंदर लग रहा है केक। फिर हमने इसके ऊपर फ्लावर लगाना था, तो वो जो फ़ोटो था उस पर फ्लावर लगा हुआ था, तो मैंने इसके ऊपर ये पिंक कलर का फ्लावर लगाया क्योंकि पिंक ही उस पर भी लगा हुआ था, तो पर्पल एंड पिंक का कॉम्बिनेशन था। तो ये फ्लावर देखो साइड से खड़ा हो ही जा रहा था, जैसे भी बिठा रही हूँ उसके पूरे पंख ऐसे खड़े हो रहे। तो मैंने क्या किया, क्रीम लगा के इस तरीके से उसको चिपका दिया। तो ये नॉन एडिबल फ्लावर है, आर्टिफिशियल, तो लेट मी क्लियर दिस. तो फिर मैंने उसको अच्छे से क्रीम की हेल्प से लगा दिया, वॉश करके रखा है अच्छे से सुखा के फिर यूज़ कर रहे हैं केक पे। और ये वाले छोटे वाले फ्लावर्स थे, ये भी नॉन एडिबल ही है, आर्टिफिशियल फ्लावर्स। ये भी पिंक कलर और ग्रीन के कॉम्बिनेशन में थे। इतना शायद कलर कॉम्बिनेशन समझ में आ रहा है या नहीं, थोड़ा पिंक के भी, ये एकदम प्रॉपर पिंक नहीं था, डस्टी पिंक जो पर्पल के साथ जा रहा था देखो, और ग्रीन लीव्स के साथ बहुत ही सुंदर था, तो वो हमने साइड में लगा दिए।
और केक बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था। इतने सी डिटेलिंग से ही अच्छा लग रहा था और साइड की जो एम्प्टी स्पेस थी उधर हमने स्प्रिंकल्स डाला के ये केक का फाइनल लुक है, सिर्फ स्प्रिंकल्स ऐड करने बाकी है। तो कैसा लगा आपको ये केक डिज़ाइन ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। बहुत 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 सारा प्यार दे। तो ये है इसका फाइनल लुक, छोटू सा 250 ग्राम का हमारा स्पेशल टॉल केक। तो आपको कैसा लगा गाइस ज़रूर बताइएगा। Do thumbs up, like share and subscribe करना ना भूले। Keep showering your love on Charu's cake bake. Happy baking.